तो dear student, welcome back to my channel. आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे वो है तैरते पिंडों का आप्लव केंद्र यानी metacentre of floating bodies. इस टॉपिक के अंदर जो बेसिकली हमें ध्यान रखना है वो मेटा सेंटर यानी आप्लव केंद्र के बारे में ध्यान रखना है। तो जैसा कि आपके सामने ये दो डायग्राम यहाँ पर नजर आ रहे हैं, इसमें एक डायग्राम में आप देख रहे हैं कि एम जो है जिसको हम मेटा सेंटर कहते हैं वो जी से ऊपर है और एच से भी ऊपर है। सिमिलरली अगर इस डायग्राम में देखते हैं तो यहाँ पर जी जो है वो ऊपर चला गया और एम इसके नीचे आ गया है। तो इनका क्या सिग्निफिकेंस है वो हमें समझना होता है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो हमारे पास जो पिंड के विस्थापित स्थिति में जो पिंड पर कार्यरत बल होंगे, यानी the work that are going to work on this force are, first जो हमारा पॉइंट होगा यहाँ पर वो क्या होगा कि पिंड का जो भार है, पिंड का भार यानी वेट ऑफ ऑब्जेक्ट, जिसको कि हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, डब्लू से, वो यहाँ पर गुरुत्व केंद्र जो है हमारा, गुरुत्व केंद्र हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, जी से, जिसको हम कहते हैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी, वो जो है वो कहाँ पर होगा, हमेशा ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर, ठीक है, यानी वर्टिकली डाउनवर्ड। तो सबसे पहला जो हमारा फोर्स है यहाँ पर वो यही वाला फोर्स है जो कि हमारा यहाँ पर इस तरह से कार्य कर रहा है, ठीक है, ये हमने मेंशन कर दिया यहाँ पर। तो ये बार अगर हम देखते हैं तो देखो जी जो है वो हमारा गुरुत्व केंद्र यानी सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, जो डब्लू जो है वो उसके नीचे की ओर कार्य कर रहा है। सेकंड जो फोर्स हमारा यहाँ पर काम कर रहा है वो कौन सा फोर्स होगा हमारे पास, सेकंड नंबर जो फोर्स है वो कौन सा होगा, उत्प्लावन बल। उत्प्लावन बल जिसको हम कहते हैं फोर्स ऑफ बियॉन्सी, और वो जो फोर्स है उसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं जैसे डब्लू से, और वो जो फोर्स है वो कहाँ पर कार्य करेगा, वो कार्य करेगा ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर, ठीक है। ये जो हम डिस्कस कर रहे हैं ये इस जो सेकंड वाला जो फर्स्ट वाला जो डायग्राम है उसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। सेकंड चीज़ जो हमें ध्यान रखनी है वो क्या ध्यान रखनी है कि ये जो फोर्स है उत्प्लावन बल डब्लू, वो ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर है और वो कहाँ से होकर गुजर रहा है, वो गुजर रहा है हमारा एच डैश से, जो गुरुत्व केंद्र है एच डैश, ठीक है। और ये गुरुत्व केंद्र किसका है हमारा, विस्थापित द्रव का। विस्थापित द्रव, विस्थापित द्रव मतलब क्या होता है कि जो कि डिस्प्लेस्ड लिक्विड है। तो ये जो हमने दोनों पॉइंट जो लिखे हैं ये हमारे फर्स्ट डायग्राम के बारे में लिखे हैं, जिसमें हमारा एक तो जी गुरुत्व केंद्र हो गया जिसमें डब्लू नीचे की ओर है, और एक हमारा हो गया उत्प्लावन बल यानी फोर्स ऑफ बियॉन्सी जिसको कि हम रिप्रेजेंट करें डब्लू से, और वो एच डैश से होकर ऊपर की ओर है। ठीक है, तो इस केस में क्या होगा कि हमें देखना है कि संतुलन स्थायी होगा या नहीं होगा। तो संतुलन स्थायी और अस्थायी होने के लिए क्या चाहिए कि अगर हमारे पास एच एम जो डिस्टेंस है, एच एम अगर हमारा एच जी से बड़ा है, जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं कि एच एम की जो डिस्टेंस है वो एच जी से क्या है, बड़ी है। एच एम ये वाले डिस्टेंस है और एच जी ये वाली डिस्टेंस है। तो अगर एच एम एच जी से बड़ा होता है तो उस केस में हम क्या कहते हैं कि संतुलन यानी इक्विलिब्रियम जो होगा वो क्या होगा, स्थायी होगा। यानी इस डायग्राम के अंदर अगर ये कंडीशन हमें मिलती है कि H M greater than H G है तो संतुलन क्या रहेगा, स्थायी रहेगा। ठीक है, दूसरे केस में अगर हम बात करते हैं तो इसका जस्ट अपोजिट देखो ये केस है, इसके अंदर क्या हो रहा है, देखो एच एम जो है वो एच जी से क्या हो गया है, छोटा हो गया है। तो डायग्राम नंबर जो सेकंड है हमारा, डायग्राम सेकंड जो है उसके अंदर एच एम जो है वो एच जी से क्या हो गया है, छोटा हो गया है। तो इस केस के अंदर हम क्या कहेंगे कि संतुलन जो है वो कैसा हो गया है, अस्थायी हो गया है। ठीक है, यानी इंग्लिश में अगर हम बोलें तो इक्विलिब्रियम जो है वो क्या हो गया है, अनस्टेबल। तो डिपेंडिंग अपॉन कि भाई एच एम एच जी से बड़ा है या एच एम एच जी से छोटा है, जो इक्विलिब्रियम होता है वो स्टेबल हो सकता है या अनस्टेबल, यानी संतुलन स्थायी हो सकता है या अस्थायी हो सकता है। तो इसी के बेस पर कोई भी चीज़ जो है वो क्या करती है, फ्लोट करती है पानी के ऊपर, कि संतुलन अगर स्थायी है तो फ्लोट करेगी और संतुलन अस्थायी है तो वो डूब जाएगी। और थर्ड केस क्या हो सकता है कि एच एम अगर एच जी के इक्वल हो जाता है तो उस केस में हम कहते हैं कि संतुलन जो हो गया है वो उदासीन हो गया है। तो उदासीन का मतलब क्या होता है हमारा, न्यूट्रल। ठीक है, तो ये तीन केस होते हैं जो कि हमें पहले समझने होते हैं किसी भी डायग्राम के अंदर कि एच एम एच जी से बड़ा है, एच एम एच जी से छोटा है या एच एम एच जी के इक्वल है। तो ये सबसे पहला पॉइंट जो है वो आपको इसमें ध्यान रखना है। तो ये पहली बात हो गई। नेक्स्ट अपन देखते हैं कि अगर हमारे पास क्वेश्चन आ जाता है कि एग्जाम में क्वेश्चन आ गया कि भाई किस तरह से हमें इसको सॉल्व करना है, तो वो हम कैसे डिफाइन करेंगे। ठीक है, तो जैसे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि एक लंबवृत्तीय ठोस बेलन जिसकी त्रिज्या हमें दे रखी है स्मॉल ए और उसकी ऊंचाई एच है, किसी द्रव में इस प्रकार तैर रहा है कि उसका अक्ष ऊर्ध्वाधर रहे। तो एक तो सबसे पहले बात है कि लंबवृत्तीय बेलन है यानी राइट सर्कुलर सिलेंडर है, तो हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, इसका डायग्राम रिप्रेजेंट करना चाहिए। तो डायग्राम अगर हम बनाते हैं राइट सर्कुलर सिलेंडर का, तो उस केस में हमारे पास ये चीज़ डिफाइन होनी चाहिए। तो इसमें क्या कह रखा है कि लंबवृत्तीय बेलन है जिसका अक्ष ऊर्ध्वाधर है। तो अक्ष हम जानते हैं यानी एक्सिस जो है वो ये ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकल हो गई, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ जो हमें ध्यान रखनी है वो क्या है इसमें कि इसकी त्रिज्या जो दे रखी है वो स्मॉल ए है और ऊंचाई स्मॉल एच है। तो त्रिज्या अगर हम मार्क करते हैं तो ये हमारी हो गई रेडियस और ये हमारी क्या हो जाएगी हाइट, जिसको हमने क्या मार्क कर दिया स्मॉल एच, ठीक है। नेक्स्ट चीज क्या दे रखी है कि सिद्ध करना है कि संतुलन क्या होगा, स्थायी होगा यानी इक्विलिब्रियम होगा अगर ये वाली कंडीशन अचीव होती है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें क्या लिखना है कि ये हमने राइट सर्कुलर सिलेंडर का एक तरह से स्ट्रक्चर बना दिया। तो क्या लिखेंगे कि एक सिलेंडर मान लेंगे हम A B C D, A B C D नाम का एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है, यानी हिंदी में बोलें तो क्या कहेंगे हम कि लंबवृत्तीय बेलन है। ये हमने लेट कर लिया सबसे पहले, ठीक है। अब इसको नाम अगर दें तो ये नाम दे देंगे ए बी सी और डी। इसके बाद में हमें क्या करना है कि उसकी त्रिज्या जो दे रखी है यानी रेडियस वो क्या दे रखी है स्मॉल ए, और ऊंचाई जो दे रखी है यानी हाइट वो क्या दे रखी है स्मॉल एच। अब वो द्रव में निमज्जित है। द्रव में निमज्जित का मतलब क्या होता है कि it is immersed in liquid, ठीक है। उसकी हाइट जो है वो हम क्या मान लेंगे यहाँ पर स्मॉल एक्स। तो जो हाइट हमने मानी है स्मॉल एक्स वो द्रव में निमज्जित है, तो यहाँ पर एक द्रव का हम पार्टीशन बना देते हैं इस तरह से। तो टोटल हाइट तो एच है, जो द्रव में डूबी हुई है उसको हमने क्या मान लिया स्मॉल एक्स मान लिया, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ हमें क्या दे रखी है कि कोई भी अगर ऑब्जेक्ट होता है तो उसकी डेंसिटी यानी घनत्व मानना पड़ता है। तो बेलन का जो घनत्व है वो हमने मान लिया यहाँ पर रो, और द्रव का जो यानी लिक्विड का घनत्व है वो हमने क्या मान लेंगे यहाँ पर रो डैश। अब ऑब्वियस है कि अगर वो तैरेगा तो rho dash is greater than rho होगा, ठीक है। ये हमारी कंडीशन हो गई। अब संतुलन हमें क्या करना है, स्थायी रखना है। तो संतुलन जो है वो स्थायी होना चाहिए, यानी जो इक्विलिब्रियम है वो स्टेबल होना चाहिए। तो उसके लिए कंडीशन क्या होती है हमारी कि H M greater than H G. तो इसके हिसाब से अगर हम मार्क करते हैं यहाँ पर तो ये हमारा सेंटर मार्क कर लेते हैं ओ, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर मार्क कर लेते हैं हमारा एम, क्योंकि हमें संतुलन स्थायी बनाना है। उसके बाद में यहाँ पर हमारा आ जाएगा जी, जो कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है, और यहाँ पर आ जाएगा एच जो कि डिस्प्लेस्ड वाटर लिक्विड या वाटर जो भी है उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है। तो एच एम जो है वो एच जी से बड़ा होगा तभी हमारा संतुलन क्या होगा, स्थायी होगा। अब हमें क्या करना है कि इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, एच एम की और एच जी की। तो एच जी की वैल्यू अगर हम डिफाइन करते हैं, जैसे एच जी जो डिस्टेंस है वो ये वाली है हमारी, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा एक और जैसे इस तरह से अगर हम इसको स्ट्रक्चर दे दें, ये वाली जो है, तो अब अगर एच जी की वैल्यू अगर हमें डिफाइन करनी है तो एच जी की वैल्यू निकालने के लिए हमें सबसे पहले ओ जी ये वाली डिस्टेंस पता होनी चाहिए। ये ओ जी, ओ जी अगर हमें पता है तो अगर हम ओ जी में दो पार्ट अगर कंसीडर करते हैं ओ एच और एच जी, तो एच जी हमें डिटरमाइन करना है। तो सबसे पहले हम क्या डिफाइन कर रहे हैं यहाँ पर, एच जी की वैल्यू। तो एच जी की वैल्यू डिफाइन करने के लिए ओ जी बराबर हम क्या लिख सकते हैं, H G plus O H. तो एच जी का वैल्यू क्या हो जाएगा, ओ जी माइनस ओ एच, ठीक है। अब यहाँ पर ओ जी और ओ एच की वैल्यू क्या है, तो सबसे पहले अगर हम आते हैं ओ जी पर, तो ओ जी जो है, क्योंकि जी हमेशा सेंटर पे होता है किसी भी ऑब्जेक्ट के, तो अगर टोटल हाइट एच है तो ओ जी की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, एच बाई टू। इसी तरह से अगर हम ओ एच पे आते हैं तो हमने जो डूबा हुआ यानी निमज्जित जो सेक्शन है उसको हमने क्या मान रखा है, एक्स मान रखा है। तो ऑब्वियस है कि एच जो है वो इस सेक्शन का हाफ है, जैसे जी जो है वो इस टोटल हाइट का हाफ है, उसी तरह से एच जो है वो जो डूबा हुआ पार्ट है यानी जो इमर्स पार्ट है उसका हाफ है, उसकी हाइट हमने क्या मान रखी है, एक्स मान रखी है। तो ऑब्वियस है कि ओ एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स बाई टू। तो इनको दोनों को मिलाएंगे तो हमारा जो रिजल्ट है वो क्या आ जाएगा, H by two minus X by two, यानी वन बाई टू कॉमन ले लेंगे तो एच माइनस एक्स। तो ये हमारे पास किसकी वैल्यू आ गई, एच जी की। अब हमें किसकी वैल्यू डिफाइन करनी है, एच एम की। तो एच एम का फॉर्मूला हमें ध्यान रखना है, वो क्या होता है, A K square upon V. अब यहाँ पर ए क्या होता है, ऑब्वियस है हमारा एरिया होगा ए, के हमारा क्या होगा जिसको हम कहते हैं रेडियस ऑफ जाइरेशन, यानी हिंदी में कहते हैं परिभ्रमण त्रिज्या, ठीक है। उसके बाद में वी जो होगा वो क्या होगा, इमर्स्ड वॉल्यूम, यानी जो पार्ट हमारा डूबा हुआ है। तो सबसे पहले अगर हम डिफाइन करते हैं एच एम की वैल्यू, तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि जो हमारा बेस है, ठीक है, एरिया जो होगा वो हमारा बेस है, तो एरिया मतलब बेस जो है वो क्या है, सर्कल है, और रेडियस हमें क्या दे रखी है, ए दे रखी है। तो ए की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, पाई ए स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद में हमारे पास क्या होगी वैल्यू के की। के की अगर हम डिफाइन करते हैं, क्योंकि सिलेंडर है तो सिलेंडर के लिए हमें याद रखनी कि के की वैल्यू में क्या लिखनी है, ए बाई टू। और उसी तरह से वॉल्यूम की बात करें तो हमारे जो सिलेंडर है उसका वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, तो आर की जगह ए आ जाएगा और एच की जगह हमारा वो सेक्शन आएगा जो डूबा हुआ है, तो हाइट कितनी है उसकी, एक्स है, तो वी की जगह क्या आ जाएगा हमारे पास, पाई ए स्क्वायर एक्स। तो अब अगर हम सब वैल्यू पुट करते हैं तो एच एम की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, Pi a square a by two का whole square upon pi a square x. तो इन तीनों को अगर हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो pi a square into a square by four into pi a square x. तो पाई ए स्क्वायर से पाई ए स्क्वायर कट गया, तो हमारे पास क्या बच गया, a square upon four x. अब ये वैल्यू आ गई हमारे पास, किसकी वैल्यू आ गई, a square upon four x, H M की वैल्यू आ गई, ठीक है। एच जी की वैल्यू ऑलरेडी आ चुकी है, तो H M greater than H G condition अगर हम अप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, सबसे पहले a square by four x is greater than h minus x by two. अब अगर हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, two a square equal to four x h minus four x square. अब इन सबको, ये ग्रेटर देन का साइन है, अब इन सबको अगर हम इधर से ट्रांसफ़र कर देते हैं तो हमारे पास क्या रह जाएगा यहाँ पर, four x square minus four x h plus two a square greater than zero. ये वैल्यू हमने लिख दी। अब यहाँ पर अगर हम इसका होल स्क्वायर बनाना चाहते हैं फोर एक्स और इस फोर एक्स एच का, तो ऑब्वियस है यहाँ पर किस चीज़ की कमी है हमारे पास कि अगर हम इसका स्क्वायर अगर खोलते हैं, जैसे मैं इसको लिख देता हूँ टू एक्स माइनस एच का होल स्क्वायर, तो क्या बनता है फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है, plus h square minus four x h. इसका मतलब किस चीज़ की कमी है, एच स्क्वायर। तो एच स्क्वायर अगर हम जोड़ देते हैं और घटा देते हैं इसमें से, तो हमारे पास क्या हो जाएगा लास्ट में, four x square minus four x h plus h square plus two a square minus h square greater than zero. तो ये क्या बन जाएगा, टू एक्स माइनस एच का होल स्क्वायर, और ये बन जाएगा two a square minus h square greater than zero. अब ऑब्वियस है कि हमारा जो आंसर है वो इससे रिलेटेड है, तो इस चीज़ को अगर हम डिफाइन कर देते हैं लास्ट में, ठीक है, तो इस चीज़ को कैसे डिफाइन कर सकते हैं हम कि हमारा जो रिजल्ट बचा है वो क्या बचा है कि two a square minus h square is greater than zero, तो two a square is greater than h square. तो अगर दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लेते हैं तो under root two a greater than h. तो ये।